Hello everyone, good evening everybody. So guys, SSC JE 2023 जिसका एग्जाम आपने सीबीटी 2 का काफी सारे स्टूडेंट्स ने 4 दिसंबर को एग्जाम दिया था और काफी सारे बच्चे अभी राइट now wait कर रहे हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा। आज दिन हो चुका है हमारा that is called twenty six of December और आज एसएससी ने अपनी फाइनल वैकेंसीज बताई हैं। जब आपका नोटिफिकेशन आता है तब आपको पता चलती है टेंटेटिव वैकेंसी की कितनी है जो डिपार्टमेंट से ली जाती है एसएससी के द्वारा, और उसके बाद फाइनल रिजल्ट आने के पहले आपको एक बार फाइनल वैकेंसीज भी बताते हैं। और बहुत बार ये देखा गया कि फाइनल वैकेंसीज में थोड़ा इंक्रीमेंट भी मिल जाता है, कभी-कभी नहीं मिलता और कभी-कभी वो कम भी हो जाती हैं। आज आप देखोगे कि ये फाइनल वैकेंसीज आज रिसेंटली एसएससी ने अपनी वेबसाइट पे अपलोड करी है। हम जरा चेक कर लेते हैं कि कौन सी ब्रांच में या किस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज इंक्रीज हुई है या डिक्रीज हुई है। सबसे पहले बात कर लेते हैं तो जो एसएससी ने हमको पहले बताया था कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में सिविल इंजीनियरिंग की 431 वैकेंसीज थी और अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की 55 थी। तो अगर अभी अपन बात करते हैं तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की अभी भी 55 ही है और सिविल इंजीनियरिंग की अभी भी यहां पर 431 वैकेंसीज है, तो कोई चेंजेस नहीं है बीआरओ के अंदर। अब आता है सीपीडब्ल्यूडी की बात। तो सीपीडब्ल्यूडी की अगर मैं बात करता हूं तो सीपीडब्ल्यूडी में सिविल की टोटल वैकेंसीज 421 थी और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की टोटल 124 वैकेंसीज थी। तो यहां पर अपन चेक कर लेते हैं कि ये आता है या नहीं आता है। तो सिविल की अभी भी आप देखोगे 421 ही है और इलेक्ट्रिकल की अभी भी 124 है, तो सीपीडब्ल्यूडी में भी वैकेंसीज का चेंज नहीं देखने को मिला। अब आता है सीडब्ल्यूसी यानी कि आपका सेंट्रल वाटर कमीशन, मैकेनिकल की यहां पर 23 वैकेंसी राइट now है और सिविल की 188 है। और अगर मैं पहले वाली बात करूं तो सीडब्ल्यूसी में पहले 188 सिविल की थी और मैकेनिकल की भी 23, तो यहां पे भी कोई इंफॉर्मेशन हमें यानी कि मैं बोलूंगा कोई वैकेंसीज में चेंज नहीं हुआ। अब आया था एक department of water resources development and Ganga rejuvenation यानी कि ब्रह्मपुत्र बोर्ड प्रोजेक्ट, यहां पर वैकेंसीज नहीं बताई गई थी पहले, और अभी अगर मैं देखूं तो यहां पर ब्रह्मपुत्र में सिविल की टोटल 46 वैकेंसीज को ऐड कर दिया गया है। पहले इन वैकेंसीज के बारे में कुछ आइडिया नहीं था, लेकिन right now ministry of Jal Shakti के अंदर 46 वैकेंसीज जो है सिविल इंजीनियरिंग की ऐड कर दी गई है, तो ये इंक्रीमेंट हुआ है वैकेंसीज के साथ। Then आता है फरक्का बैरेज प्रोजेक्ट, तो राइट now मैकेनिकल की 8 वैकेंसी है फाइनल और सिविल की 23 थी। चेक कर लेते हैं इतनी ही है या नहीं है। तो फरक्का बैरेज में आप देखोगे पहले सिविल की 15 थी, अभी बढ़ के चेंज होकर के कितनी हो चुकी है। तो सिविल की अगर मैं बात करूं तो टोटल फरक्का बैरेज के अंदर अभी भी अगर हम बात करते हैं तो 23 है। पहले कितनी अवेलेबल थी फरक्का बैरेज में? पहले 15 थी, अभी 23 हो गई है। तो यहां भी अगर हम देखें तो वैकेंसी का इंक्रीमेंट हुआ है। यहां पर मैकेनिकल में भी इंक्रीमेंट हुआ है। फरक्का बैरेज में टोटल अभी पहले 6 वैकेंसीज थी और अभी राइट now अगर हम बात करते हैं तो फरक्का बैरेज के अंदर 6 से 8 वैकेंसी यानी कि 2 वैकेंसीज का इंक्रीमेंट हुआ है। तो भाई एक तो फरक्का बैरेज में सिविल और मैकेनिकल के अंदर बात करते हैं तो वैकेंसीज इंक्रीज हुई है, और ये एक मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के बारे में पहले बता दिया गया था बट वैकेंसीज नहीं बताई थी, तो वो भी बता दी गई है। अब आता है एमईएस यानी कि मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज। एमईएस में सिविल की टोटल 29 है और ईएम की टोटल जो है 18 है।
और पहले भी सिविल की टोटल अगर हम बात करें सिविल की राइट नाउ पहले पहले 29 18 थी और अभी भी आप देखोगे तो यहाँ पर 29 18 ही है। तो एमईएस में भी कोई चेंजेस नहीं। तो जो आपके बड़े डिपार्टमेंट्स हैं जिनको आप सबसे पहले प्रेफरेंस रखते हो उनके अंदर कोई चेंजेस नहीं है। अब आता है ministry of ports and shipping. पहले यहाँ सिविल की सात पोस्ट थी और मैकेनिकल में एक पोस्ट थी। अभी यहाँ पे अगर बात करते हैं तो मैकेनिकल में अभी भी एक ही है और सिविल में सात है, लेकिन एक डिपार्टमेंट के साथ यहाँ पे गेम हुआ है और वो है आपका एनटीआरओ, जिसको बोलते हैं नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। पहले यहाँ सिविल की चार पोस्ट थी और अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल की एक थी और मैकेनिकल की एक थी और टोटल 1324 पोस्ट थी। उन सारी पोस्टों को यहां से हटा दिया गया है और यहां पर एनटीआरओ की कोई भी पोस्ट इस टाइम पर राइट नाउ अवेलेबल नहीं है। तो गाइस देखिए एनटीआरओ डिपार्टमेंट जो था जिसमें इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सिविल की तीनों की पोस्ट थी, भले ही कम थी, उनको रिमूव कर दिया गया है। देन अगर बात करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति की वैकेंसी पहले बताई नहीं थी, अब ऐड कर दी गई है। फरक्का बैरेज के अंदर थोड़ी सी वैकेंसीज को इंक्रीज कर दिया गया है। तो कुल मिलाकर के ये मामला है। और अब आपकी वैकेंसीज जो है वो 1374 यानी कि 1374 हो चुकी हैं और पहले अगर हम बात करें तो ये 1324 थी। 34, 44, 54, 64, 74, 50 वैकेंसीज का गेम हुआ है पूरा पूरा और ये मेजॉरिटी वैकेंसीज जो है वो सिविल इंजीनियरिंग की ही इंक्रीज हुई है। चलिए गाइस, तो इस तरीके की इंफॉर्मेशन के लिए मिलते रहेंगे। So thank you very much, bye bye, take care and love you everyone.